आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग Hollywood movies के box office collection की बात करेंगे कि आखिर किस मूवी ने कितने पैसे कमाए हैं। जिस लिस्ट में सबसे पहली मूवी है यानी सेवन्थ मूवी है Cocaine Bear, जो मूवी 2023 में आई और ये एक कॉमेडी थ्रिलर मूवी है। जिस मूवी का बजट 30 से 35 मिलियन डॉलर के करीब था, यानी कि 247 करोड़ से लेके 289 करोड़ के बीच में था। और इस मूवी ने अभी तक 28.5 मिलियन डॉलर कमा लिए हैं, मतलब कि 235 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। और इस मूवी को सिर्फ चार दिन हुए हैं, उस हिसाब से ये मूवी सक्सेसफुल बड़े ही आराम से हो जाएगी और मूवी ठीक ठाक है, लोगों को काफ़ी पसंद आ रही है। अगर कहानी की बात करें तो ये एक असली घटना पे आधारित है। इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है एक बियर की, यानी कि भालू की, जो कि एक बड़ा कोकिन का पैकेट निगल लेता है, खा लेता है, जिसकी वजह से वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है और जंगल के अंदर बहुत सारे लोगों को मारना शुरू कर देता है। उसी के ऊपर ये मूवी बेस्ड है और लोगों को ये मूवी काफ़ी पसंद आ रही है। आप चाहें तो आप इस मूवी को देख सकते हैं थिएटर्स के अंदर इंग्लिश लैंग्वेज में। इस मूवी को रेटिंग्स मिला 6.5 आउट ऑफ 10 IMDb पर। सिक्स्थ मूवी है Avatar the way of water. ये मूवी 2022 में आई है। वैसे तो इस मूवी के बारे में आप लोग पहले से ही जानते होंगे। इस मूवी का बजट साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर था, यानी कि अट्ठाईस सौ इक्यानवे करोड़ रुपए था, 289 करोड़ रुपीस था। और इस मूवी ने अभी तक 2.267 बिलियन डॉलर कमा लिए हैं, मतलब कि 18,731 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। और इसी के साथ ये मूवी दुनिया की तीसरी सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाली मूवी बन गई है। दूसरे नंबर पर एवेंजर्स एंड गेम और पहले नंबर पर अवतार वन मूवी है, यानी कि इस मूवी का पहला पार्ट है। और मुझे नहीं लगता कि ये मूवी यानी कि Avatar 2 movie Avatar 1 movie का रिकॉर्ड ब्रेक कर सकती है। इसकी मुझे दूर दूर तक कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं लगती। बाकी अगर इस मूवी की OTT release date की बात करें तो मार्च से अप्रैल के टाइम में ये मूवी हॉटस्टार पर देखने को मिलेगी आप लोगों को हिंदी लैंग्वेज में। फिफ्थ मूवी है Puss in Boot the last wish, यानी कि ये पुस इन बूट मूवी का सेकंड पार्ट है, जो मूवी 2022 में आई थी। ये एक एनिमेशन एडवेंचर कॉमेडी मूवी है, जिस मूवी का बजट 90 मिलियन डॉलर था, यानी कि सात सौ तिरालीस करोड़ रुपए था। और इस मूवी ने अभी तक 442 मिलियन डॉलर्स यानी कि 3657 करोड़ रुपीस कमा लिए हैं। इस हिसाब से ये मूवी ब्लॉकबस्टर हो गई है। बहुत कमाल की मूवी है, मैंने खुद देखा है तो मुझे पता है कि ये मूवी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर आपने अभी तक इस मूवी को नहीं देखा तो आप इस मूवी को थिएटर्स में हिंदी लैंग्वेज में देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में 7.9 आउट ऑफ 10 IMDb पर। फोर्थ मूवी है नॉक एट the cabin. ये मूवी 2023 में आई है। ये एक हॉरर मिस्ट्री मूवी है, जिस मूवी का बजट 20 मिलियन डॉलर था, यानी कि 165 करोड़ रुपीस था। और इस मूवी ने अभी तक 52 मिलियन डॉलर्स कमा लिए हैं, मतलब 430 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। उस हिसाब से ये मूवी फ्लॉप तो बिल्कुल भी नहीं है। इस मूवी ने अपने बजट से डबल से भी ज़्यादा कमा लिया और इस मूवी को अभी तक 25 दिन हो गए हैं थिएटर्स में लगे हुए, इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये मूवी आगे कुछ ज़्यादा कलेक्शन करेगी। बाकी अगर इस मूवी की बेसिक स्टोरी की बात करें तो इस मूवी के अंदर में कहानी देखने को मिलती है एक छोटी सी प्यारी सी बच्ची की, जो अपने पेरेंट्स के साथ में घूमने आई होती है, वेकेशंस बिताने आई होती है, लेकिन वहाँ पे अचानक से कुछ बहुत खतरनाक स्ट्रेंजर्स हाथ में फावड़े अलग अलग तरह के हथियार लेके पहुंच जाते हैं इन लोगों को मारने के लिए और इनके सामने शर्त रखते हैं कि तुम तीनों में से किसी एक को अपनी जान देनी होगी, मतलब कि हमें तुम्हारी बलि देनी होगी, उसके बाद दुनिया बच जाएगी, क्योंकि दुनिया पे एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है। आप इस मूवी को इंग्लिश लैंग्वेज में थिएटर्स के अंदर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स मिले six point two out of ten IMDb पर। नेक्स्ट मूवी है यानी कि थर्ड मूवी है अ मैन कॉल्ड ऑटो। ये मूवी 2023 में आई है। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है। इस मूवी का बजट सिर्फ 50 मिलियन डॉलर था यानी कि 413 करोड़ रुपए था और इस मूवी ने अभी तक 103 मिलियन डॉलर यानी कि 854 करोड़ रुपीस कमा लिए हैं। इस मूवी के अंदर हमें एक ओल्ड मैन की कहानी देखने को मिलती है, एक ओल्ड मैन की जो कि लोगों से ज़्यादा बेकार की बातें नहीं करता, अपने काम से काम रखता है और बेकार की चीज़ें नहीं बोलता है। जैसे कि आजकल के लोग बेमतलब में बकवास करते रहते हैं, वैसे वो कोई भी काम नहीं करता, वो पुराने ज़माने का इंसान है। लेकिन उसके पड़ोस में एक लड़की रहने के लिए आती है जो कि काफ़ी खुश मिजाज है और वो अक्सर इससे मिलती रहती है, चाहे इसको उससे मिलना पसंद हो या नहीं। तो आगे ये लड़की किस तरह इंपैक्ट डालती है इस बुजुर्ग आदमी की लाइफ में, वो आप इस मूवी के अंदर देखिए। आप इस मूवी को थिएटर्स में इंग्लिश लैंग्वेज में देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में seven point six out of ten IMDb पर। सेकंड मूवी है Ant-Man and the Wasp Quantumania. ये मूवी इसी साल 2023 में आई है। ये एंटमैन सीरीज़ का थर्ड पार्ट है। ये एक एमसीयू की सुपर हीरो मूवी है। इस मूवी का बजट 200 मिलियन डॉलर था यानी कि सोलह सौ इक्यावन करोड़ रुपए था और इस मूवी ने अभी तक 363 मिलियन डॉलर कमा लिए हैं, मतलब कि 3000 करोड़ रुपए इस मूवी ने अभी तक कमा लिए हैं। और इस मूवी को रिलीज़ हुए 11 दिन हो चुके हैं। बाकी एमसीयू की मूवीज़ अब उतना पैसा तो नहीं कमा रही जितना पहले कमाया करती थी। आगे जो भी कलेक्शन अपडेट होगी उसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट box office video के अंदर बता दूंगा। बाकी अगर इस मूवी की बेसिक स्टोरी की बात करें तो इस मूवी के अंदर हमें कहानी देखने को मिलती है स्कॉट लैंग की बेटी की, जो कि एक ऐसा डिवाइस बना देती है जिसकी मदद से ये लोग गलती से क्वांटम रेल्म के अंदर पहुंच जाते हैं। अब वहाँ से ये लोग किस तरह बाहर निकलते हैं वही आपको इस मूवी के अंदर देखना। आप इस मूवी को हिंदी लैंग्वेज में थिएटर्स के अंदर देख सकते हैं। इस मूवी को रेटिंग्स में six point five out of ten IMDb पर। फर्स्ट मूवी है टाइटैनिक, जो मूवी 1997 में आई थी। अब आप लोग सोचेंगे कि आखिर मैं 1997 में आई हुई मूवी के बारे में अभी क्यों बता रहा हूँ, इसका box office collection मैं अभी आपको क्यों बता रहा हूँ। तो वो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इस मूवी को अभी हाल ही में इसकी ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी पर दोबारा रिलीज़ किया गया था थिएटर्स के अंदर, जिसकी वजह से इस मूवी ने पैसे कमाए हैं। वैसे इस मूवी का बजट 200 मिलियन डॉलर था यानी कि सोलह सौ इक्यावन करोड़ रुपए था और इस मूवी ने अभी तक 2.254 बिलियन डॉलर कमा लिए हैं, मतलब कि 18,619 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। पहले तीसरे नंबर पे थी लेकिन avatar 2 मूवी ने इसे बीट कर दिया और अब ये मूवी फोर्थ नंबर पर आ गई है। और अगर बात करें अभी के इसके कलेक्शन की, क्योंकि इस मूवी को री रिलीज़ किया गया तो इस मूवी ने 59.43 मिलियन डॉलर मतलब कि 490 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। इस मूवी ने नॉक एट द कैबिन, जो कि अभी मूवी मैंने बताया जिसके बारे में, उससे भी ज़्यादा पैसे कमाए हैं, जबकि ये मूवी री रिलीज़ हुई थी। तो आप देख सकते हैं कि टाइटैनिक के फैंस अभी भी बहुत सारे हैं और लोगों की मूवीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आती है। सो गाइस, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।